नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपका एक बार फिर आज के BANK PRIVATISATION के मेरे इस वीडियो में। तो चलिए दोस्तों, आज का अपडेट उठाते हैं BANK PRIVATISATION का और जानने की कोशिश करते हैं। बहुत सारे कमेंट मैसेज मेरे पास आ जाते हैं जब भी कोई ऐसा स्टेटमेंट या बयान आता है BANK PRIVATISATION को लेकर कि सर आपका वीडियो कहाँ है, आपका वीडियो कहाँ है, क्यों नहीं अपलोड किया अभी तक, कृपया करके उस पर एक वीडियो बना दीजिए। तो मैं दोस्तों कभी भी जल्दीबाजी में कोई वीडियो नहीं बनाता, चाहे वो मार्केट का हो, चाहे कोई स्टॉक हो या फिर साहब BANK PRIVATISATION को, मैं पूरी चीज समझने और पढ़ने की कोशिश करता हूं। अब जैसे ये जो स्टेटमेंट या बयान आया है, ये बयान किसने जारी करा है, कहां पे जारी करा है, वो चीज समझिए। देखिए, इंडिया पॉलिसी फोरम में T V Somanathan जी जो हमारे वित्त सचिव हैं, उन्होंने ये बयान जारी करा है। ये उनके शब्द हैं। उन्होंने बिल्कुल स्पष्ट रूप से कहा है कि ये मेरे व्यक्तिगत मेरे व्यक्तिगत विचार है, मेरे मेरी मेरा जो ये पर्सनल व्यूज है, मेरा पर्सनल ओपिनियन है, इससे सरकार का कोई लेना देना नहीं है। और सरकार ने भी दोस्तों इसकी आधिकारिक पुष्टि नहीं की है। क्या कहा उन्होंने? उन्होंने कहा है साहब, सरकार जो है सभी सरकारी बैंकों का निजीकरण कर सकती है। बिल्कुल सही बात है साहब, सरकार सरकार है, सरकार कुछ भी कर सकती है। तो उन्होंने कहा है कि सरकार जो है इन बैंकों का निजीकरण, यानी सरकारी बैंकों का, सभी सरकारी बैंकों का निजीकरण कर सकती है। वित्त मंत्री निर्मला सीतारमण जी ने बजट भाषण में दो बैंक कहे थे और साहब इन्होंने वित्त सचिव जो हैं हमारे, उन्होंने साहब सभी बैंकों का जिक्र कर दिया और इसीलिए साहब जो ये बयान है वो थोड़ा सा तूल पकड़ गया। लेकिन उन्होंने अपने बिल्कुल स्पष्ट शब्दों में कहा है कि ये मेरे पर्सनल व्यूज हैं, कृपया इन बातों को ध्यान से रखिए, ध्यान से सुनिए। बिल्कुल स्पष्ट कहा है कि ये मेरे पर्सनल व्यूज हैं, जैसे मेरे यहाँ के पर्सनल व्यूज होते हैं। मैं भी जो कहता हूं ऐसा संभव नहीं है कि वो चीज हो जाए। मैं तो अपनी रणनीति बनाता हूं शेयर मार्केट के लिए और आपको अच्छी लगती है तो आप कहते हो सर वीडियो बना दीजिए, तो वीडियो बना देता हूं। अब ये जरूरी नहीं है कि आपके व्यूज और मेरे व्यूज आपस में मेल खाएं, आपके व्यूज अलग हो सकते हैं, मेरे अलग हो सकते हैं। समझ समझ का जो है ये फेर है। तो साहब उन्होंने कहा है दोस्तों कि सरकार लगभग सभी सरकारी बैंकों का निजीकरण कर सकती है, लेकिन ऐसा पॉसिबल नहीं है। ये उनके व्यक्तिगत विचार हैं, पहली चीज। अंततः देखिए उन्होंने जो ये लाइन चलती है, जब ये पूरी न्यूज़ आती है, स्पष्टीकरण आते हैं या बयान आते हैं, तो उसमें बहुत सारी चीज़ें दोस्तों सोचने और समझने की होती है। उन्होंने कहा है कि अंततः एक लाइन बताई उन्होंने, एक लाइन कही उन्होंने, उसको समझने की कोशिश करिए। उन्होंने कहा है अंततः निजीकरण और वास्तव में निजीकरण में बहुत फर्क है।
निजीकरण और वास्तव में जो निजीकरण है उसमें बहुत फर्क है। इसका क्या मतलब है? इसका यही मतलब है कि जो चीज आप निजीकरण को लेके सोच रहे हो और जब वो निजीकरण की प्रक्रिया पूरी होगी उसमें बहुत चेंजेस होंगे। सरकार क्या पता इक्यावन उनचास का फॉर्मूला लगाए, सरकार क्या पता सारे रूल्स एंड रेगुलेशन अपने पास रखें, सरकार ये कह दे कि जिस बैंक को हम निजीकरण कर रहे हैं उसके सारे कर्मचारियों की जो जॉब्स है, सरकार मेरे ख्याल से सर्विस है, वो जू की तू रहेंगी। ये भी पॉसिबल है, और क्यों नहीं, ये डेफिनेटली पॉसिबल है। ये भी तो कहेगी कोई मैनेजमेंट अगर इन शर्तों को मानता है तो आइए उसका है स्वागत, और नहीं तो सरकार के पास विकल्प है। सरकार के पास ऐसा नहीं है कि सरकार इन बैंकों के निजीकरण को करके ही इन बैंकों को मजबूत कर सकती है। सरकार साहब इन बैंकों को मर्जर के द्वारा भी मजबूत कर सकती है, और ये मर्जर की प्रक्रिया चली रही थी कि बीच में कोरोना आ गया, बीच में आ गया कोरोना। इस कारण दोस्तों ये जो छह सात बैंक बचे हैं, क्योंकि सरकार की मंशा पांच छह बैंकों की है, क्योंकि जो वित्त सचिव उन्होंने अपने बयान में यह भी कहा है कि सरकार इस क्षेत्र में, सरकारी बीमा क्षेत्र में अपनी उपस्थिति बहुत कम रखना चाहती है। इसका स्पष्ट संकेत है कि सिर्फ पांच छह बैंक ही रखना चाहती है। अब है बारह बैंक। सरकार मर्जर की प्रक्रिया कर ही रही थी कि बीच में कोरोना आ गया, रुक गए। तो सरकार को साफ पैसे की आवश्यकता महसूस हुई तो निजीकरण का सहारा लिया गया। इस निजीकरण के सहारे से, इन निजीकरण की न्यूज से जो अब चल रही हैं, जो ट्रेंड में हैं, इनके कारण साहब आप इनकी मार्केट कैप में जबरदस्त उछाल देखोगे बैंकों में। ये न्यूज आएंगी और अभी कुछ दिन और आएंगी। आईडीबीआई का एग्जाम्पल मेरे सामने लिया जाता है, बताया जाता है कि सर आईडीबीआई एग्जाम्पल के लगभग बोलियां मंगाई जा रही हैं, बोलियां बिड्स मंगाई जा रही हैं, उसका निजीकरण लगभग लगभग पूरा हो चुका है। तो मैं दोस्तों आपसे यही कहना चाहूंगा कि अभी प्रक्रिया चल रही है, अभी प्रक्रिया समाप्त नहीं हुई है, प्रक्रिया जो है चल रही है। और यह प्रक्रिया मेरे ख्याल से 2017-18 से आईडीबीआई बैंक को प्राइवेट करने की चल रही है। तो इतनी जल्दी, इतनी आसानी से कोई बैंक का PRIVATISATION या निजीकरण हो जाए, ये संभव बिल्कुल नहीं है। पहली चीज बिल्कुल स्पष्ट कहा है उन्होंने। अब उनके बयान के आधार पर तो यही चीज निकल के सामने आती है कि जो उन्होंने कहा है, उन्होंने बिल्कुल स्पष्ट रूप से कहा है कि सरकार इन बैंकों में साफ निजीकरण यानी पूरा निजीकरण नहीं करेगी, इन बैंकों को पूरा निजीकरण नहीं करेगी। इस बयान को, इस चीज को समझने की कोशिश करो। कुछ पॉइंट ऐसे होते हैं दोस्तों जिनको समझना चाहिए अपने इस स्टेटमेंट में। पहली चीज उन्होंने कहा है कि व्यक्तिगत मेरे अपने खुद के विचार हैं।
दूसरी चीज उन्होंने कहा कि सरकार सभी सरकारी बैंकों का निजीकरण कर सकती है, करेगी या नहीं ये बात की बात है, कर सकती है। दूसरा पॉइंट, अंततः एक लाइन देखिए, बगल में ग्राफ चल रहा है आपके लिए। उन्होंने ये कहा है कि निजीकरण और जो वास्तव में निजीकरण होगा उसमें बहुत चेंजेस होंगे। मैंने आपको बताया ना, इक्यावन उनचास हो या इक्यावन तीस हो, मैनेजमेंट जो इच्छा हो ले, नहीं हो तो साहब मर्जर खुला हुआ है। तो ये चीज को दोस्तों समझना चाहिए, जानना चाहिए कि आखिर ऐसा नहीं है कि कोई भी स्टेटमेंट आता है तो उसका अमल जामा या अमली जो मेरे ख्याल से उसका रिएक्शन एकदम तुरंत हो जाएगा, ये पॉसिबल नहीं है, बहुत समय लगता है। और इसी समय में साहब कोई बैंक अच्छी खासी तरक्की कर लेता है, जैसे आईओबी तरक्की की नहीं की, सेकंड लार्जेस्ट बैंक बन गया साहब एसबीआई के बाद दूसरा, पचास हजार करोड़ की मार्केट कैप। देखिए सरकार का मकसद यही है कि जब हम किसी बैंक का अगर निजीकरण करने जाते भी हैं, पहली चीज निजीकरण अगर करने जाते भी हैं तो उसमें जो भी कर्मचारी है उनके हितों का सुरक्षित रहे, यानी कि उनकी जो जॉब है, सरकारी नौकरी है, वो सुरक्षित रहे। और ये चीज वित्त मंत्री पहले ही अपने बजट, मेरे ख्याल से कोई उन्होंने स्टेटमेंट दिया था, उसमें वो कह चुकी थी कि साहब जो भी जो भी कर्मचारी हैं उनके हितों का पूरा ध्यान रखा जाएगा, पहली चीज। और साहब दूसरी चीज कि सरकार जो है इस बैंक निजीकरण से जो मार्केट कैप से पैसा है ना वो बढ़ा हुआ है, यानी कि जैसे आईओबी में पचास हजार करोड़। अब सरकार किसी बैंक को दोस्तों निजीकरण करती है और साहब पता चला हाथ में कुछ ना है तो ये अच्छा सा नहीं लगता। वो बात की बात है कि निजीकरण होगा या नहीं होगा, लेकिन इनकी मार्केट कैप अट्रैक्टिव तो बनाई जाए। इनके साथ निजीकरण के लिए, निजीकरण से पहले इनकी जो शेयर मार्केट कैप है, जो मैनेजमेंट को दूसरे मैनेजमेंट जो, जो इंटरेस्टेड होगा उसको लेने के लिए, उसको दिखाया जाएगा कि भैया ये देखो ये पचास हजार करोड़ का बैंक है, इसमें इतनी हिस्सेदारी हम बेचेंगे, पूरा बैंक नहीं बेच रहे हम। अब हम क्या पता तीस परसेंट हिस्सेदारी बेचें। सरकार का विनिवेश का लक्ष्य कितना है, एक दशमलव पिछहत्तर लाख करोड़ रुपए। अब सरकार दस दस प्रतिशत की हिस्सेदारी भी बेचेगी ना तब भी पूरा हो जाएगा। और वो कैसे होगा पूरा? छोटी छोटी मार्केट कैप होती और अगर सरकार उसमें दस दस पैसे अपने जो दस दस परसेंट की हिस्सेदारी बेचती तो क्या संभव था? नहीं संभव था। इनकी मार्केट कैप जब बड़ी होगी, जब उसमें हिस्सेदारी बेचेगी, तभी तो उसको आधार मान के बताया जाएगा कि भैया देखो पचास हजार करोड़ का बैंक है, इसमें हम दस प्रतिशत की हिस्सेदारी बेचेंगे या बीस की बेचेंगे या तीस की बेचेंगे। इसमें सारे रूल्स एंड रेगुलेशन हमारे होंगे, कर्मचारी हमारे होंगे, तब जाके उस बैंक का निजीकरण होगा।
समझा करो यार, बहुत सारी चीजें हैं, बहुत सारी चीजें दोस्तों समझाने की है। जो बयान है बिल्कुल स्पष्ट इशारा कर रहे हैं, कह रहे हैं कि अंततः निजीकरण और वास्तव में निजीकरण जो है वो साहब एक बहुत ही अलग चीज है। बिल्कुल साहब कह रहे हैं हमारे जो वित्त सचिव जी है। अब पूरा ही निजीकरण होगा ऐसा संभव नहीं है। बयान है, उन्होंने कहा है कि ये पूरी तरह का निजीकरण नहीं होगा, बैंकों का पूरी तरह का निजीकरण नहीं होगा। इस चीज को समझो मेरे भाई, जानो पहचानो। हाँ हुल्ला सर स्टेटमेंट आ गया वित्त सचिव का, भाई स्टेटमेंट आ गया, उनके व्यक्तिगत विचार है, तो इस चीज को समझो। पहले अट्रैक्शन पैदा करो, इनकी मार्केट कैप को बढ़ाओ। जरूरी नहीं है कि सरकार को मैनेज कोई सामने खरीदार मिल ही जाए, नहीं मिलता तो क्या होगा। बैंकों की हालात तो सुधर ही गई हैं, पचास हजार करोड़ का बैंक तो बन ही गया है, बाद में इनको मर्ज भी है, सरकार के पास विकल्प बहुत हैं। ऐसा नहीं है कि सरकार इनको निजीकरण करके ही मजबूती प्रदान करेगी, सरकार के पास मर्जर का भी तो विकल्प है। मार्केट कैप बढ़ जाए, बाद में मर्ज हो जाए। और मेरे ख्याल से जिस तरह अगर आईओबी एक लाख, मेरे ख्याल से पचास हजार करोड़ का बैंक है, दूसरा बैंक भी अगर उसी राह पे चल निकला न्यूज़ के कारण, ये न्यूज़ जो आती रहेंगी उसकी मार्केट कैप बढ़ती रहेगी, दोनों बैंकों का मर्ज करके एक लाख करोड़ का बैंक आपके सामने होगा। मनसा समझिए, सरकार की मंशा समझिए। सरकार ने पहले ही स्पष्ट, इसमें मेन प्रॉब्लम जो है दोस्तों वो गवर्नमेंट इंप्लॉय की है, जो खाता धारक है उनकी है। सरकार को भी ये चीज पता है, सरकार भी ये चीज जानती है कि यहां पर लोगों की गाढ़ी कमाई है, बैंकों में जो है लोगों की गाढ़ी कमाई है। इस तरह सरकार हर चीज को ध्यान में रखेगी। बिल्कुल स्पष्ट बयान दे रखा है कि अंततः निजीकरण और वास्तव के निजीकरण में बहुत जमीन आसमान का अंतर है। सरकार सारी चीजें सारी चीजों को ध्यान में रखते हुए ही निजीकरण पर फैसला लेगी। बहुत कुछ होता है दोस्तों बताने के लिए, लेकिन कुछ मर्यादा है और कुछ लिमिटेशन है जो मैं आपको नहीं बता सकता। लेकिन इतना मानिए कि इस निजीकरण से, इस तरह के स्टेटमेंट से, इस तरह के बयान से आपको घबराने की, चिंता करने की कोई आवश्यकता नहीं है। बैंकों में लगातार साहब बम्पर भर्तियां निकल रही हैं। मैं रोज ऐड देख रहा हूं, कभी बीओआई में, कभी साहब मेरे ख्याल से किसी और बैंक में, नाम याद नहीं रहता, बम्पर भर्तियां निकल रही हैं। अगर सरकार को इनका निजीकरण करना था, कर्मचारियों को निकालना ही था, तो सरकार इनमें भर्तियां करती क्यों नहीं, भर्तियां कहां क्यों करती? तो बहुत सारी चीजें दोस्तों होती हैं। एक स्टेटमेंट ये था हमारे T V Somanathan जी का, जो वित्त सचिव हैं, और साहब एक स्टेटमेंट हमारे जो पूर्व डिप्टी गवर्नर हैं आरबीआई का, उनका भी स्टेटमेंट आया है निजीकरण को लेकर। वो कोई इतना इंपॉर्टेंस नहीं लगता, उन्होंने वकालत की है कि निजीकरण उन्हीं लोगों को, उन्हीं को दिया जाना चाहिए, मैनेजमेंट उन्हीं बैंकों का निजीकरण अगर सरकार करती है तो बैंकों को उन्हीं हाथों में दिया जाना चाहिए जो अच्छे हों, जो अच्छा मैनेजमेंट हो। और सरकार का दोस्तों ये मेरे ख्याल से निजीकरण का मतलब ये नहीं है निजीकरण करने से बैंकों के हालात और सुधर जाएंगे। यस बैंक पूरी एक साफ सुथरा मेरे ख्याल से उनके पास एग्जाम्पल है, और ऐसे बहुत सारे एग्जाम्पल सरकार के पास है। लक्ष्मी विलास बैंक है, बाद में इनका भी विलय हो गया, इनको भी सरकार बचा के ले गई है। तो जब भी कोई स्टेटमेंट आता है दोस्तों तो उसके कई पहलू होते हैं, कई चीज़ें देखने और समझने की होती हैं। उन चीज़ों को देख के, सोच के, समझ के ही कोई वीडियो बनाई जाती है। अब जैसे इसमें कई पॉइंट थे वो मैंने आपको बता दिए। तो आज का वीडियो मेरे ख्याल से दोस्तों आपको पसंद आया होगा। लाइक करिए, कमेंट्स करिए, शेयर करिए और बिल्कुल साफ चिंता मत करिए, क्योंकि निजीकरण जब होगा वो चीज़ आपको खुशी की लहर भी आ सकती है, यानी कि आपके चेहरे पर खुशी की लहर आ सकती है जब निजीकरण की प्रक्रिया होगी। वित्त मंत्री जी का बयान है, मेरा नहीं है। वित्त मंत्री जी का बयान है कि निजीकरण वास्तव में जो निजीकरण है और जो फिलहाल निजीकरण की आप सोच रहे हो वो बिल्कुल डिफरेंट है, और पूरा निजीकरण हो ये भी बिल्कुल असंभव सी बात है। तो इन बातों को रखिए ध्यान, दीजिए मुझे इजाज़त। आज का वीडियो करने की समाप्त। मुलाकात होगी फिर किसी दिन नेक्स्ट वीडियो में किसी नए टॉपिक के साथ। तब तक कीजिए इंतज़ार। फाइनली आपसे नमस्कार।